नमस्कार जी, मैं संध्या। ये देखिए फ्रेंड्स, मेरे Garden में कुछ खिलते हुए ये फूल, अब ये खिलना स्टार्ट हो गए हैं। ये देखिए, और बाकी सबकी ग्रोथ जो है वो ठीक ठाक से चल रही है। ये देखिए, सब ठीक चल रहे हैं। तो फ्रेंड्स, इसका मैंने दो दिन पहले यानी कि परसों शाम को मैंने गुड़ाई कर दिया। सारे जितने भी सीजनल प्लांट थे, जो नर्सरी से लेके आई थी वो भी, और जो मैं सरकारी नर्सरी से लाई थी वो भी, मैंने किन किन चीज़ों में इनको ग्रो किया है वो आप लोगों से मैं पहले ही शेयर कर चुकी हूँ। और इनके केयर के बारे में भी मैंने कुछ कुछ टिप्स वगैरह मैंने इससे पहले की वीडियो में बता दिया है। तो आप ये देख सकते हैं कि मैंने कुछ ये ग्लव्स पहन रखा है। तो आज मैं इनको पानी के साथ साथ fertilizer देने वाली हूँ, कहने का मतलब लिक्विड fertilizer. तो इसीलिए मैंने ये ग्लव्स पहन रखा है। क्या होता है कि सर्दियों में जो हाथ होते हैं वैसे ही स्किन ड्राई हो जाती है और मिट्टी वगैरह पानी वगैरह लगता है तो और ज़्यादा ड्राई हो जाती है, और जब fertilizer वगैरह हाथ में लगेगा तो वो और ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं। तो जो हम मैं कंपोस्ट देने वाली हूँ, कंपोस्टिंग करने वाली हूँ, वो तो ऑर्गेनिक ही है। तो ऑर्गेनिक में क्या कंपोस्ट है या क्या मैं दे रही हूँ इनको, चलिए मैं आज आप लोगों से वो शेयर करूँगी और वही मैं दिखाऊँगी। तो ये देखिए, इस डिब्बे के ऊपर मत जाइएगा कि ये गंदा है, अच्छा है, कैसा भी है, क्योंकि मुझे ये वेस्ट मिल गया था कहीं से तो मैं उठा लाई और इसमें ही मैंने लिक्विड कंपोस्ट बना दिया है। तो लिक्विड कंपोस्ट में मैंने क्या बनाया है वो आप लोगों से मैं अभी शेयर करूँगी। और ये देखिए लोहे की रॉड, इसको बीच बीच में मैं ये चलाती रहती हूँ कुछ इस तरीके से। ये देखिए, और जो ये तैर रहा है ये बकरी की मींगनी है। तो मैंने इसमें क्या क्या डाला है तो वो मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। ये देखिए, ये तो है गोबर की खाद, सड़ी हुई गोबर की खाद। ये बकरी की मींगनी, और बकरी की मींगनी के साथ साथ इसमें जो है नीम की पत्ती और नीम की डंठल भी है, क्योंकि जो जिन्होंने मुझे ला के दिया था वो उनके घर में बकरी पलती थी, पलती होगी तो वो नीम के पेड़ के नीचे बांधते होंगे, तो वहीं से उन्होंने इसको स्टोर किया था। तो इसके साथ पत्ती और उसकी डंठल भी है नीम की। और ये है मुर्गी की बीट, और ये नीम खली है, सॉरी सरसों खली है, ये नीम खली है ये। तो ये सब चीज़ों का मिक्सचर जो है मैंने ये इसमें डाल रखा है, ये घोल बना रखा है। तो इसको हो गया चार पाँच दिन, वैसे आप तीन दिन बाद भी डाल सकते हैं, लेकिन मुझे चार पाँच दिन हो गया। मैं किसी शादी में गई थी तो इसकी वजह से चार पाँच दिन हो गया। तो कोई बात नहीं, जितना ज़्यादा दिन हो जाए वो उतना अच्छा ही है, लेकिन अगर आपको रखना है तो कम से कम तीन दिन रखें ज़रूर। तो इसको मैं क्या करूँगी, इसको मैं सोच रही हूँ छान लूँ। तो इसमें क्या है कि बीच बीच में जब भी आप ऐसे रखें तो इसको चलाते रहें और किसी मतलब शेड एरिए में रखें, और बीच में चलाते रहे तो जल्दी से जल्दी ये घुलता रहेगा। तो मैं इसको सोच रही हूँ किसी चीज़ से छान लूँ।
तो ये देखिए इतनी सारी चीज़ें हैं और मक्खियाँ भी आ ही रही हैं। तो मक्खियाँ लगी इससे पहले मैं छान लेती हूँ। ये किचन का निकला हुआ था एक छन्नी और वेस्ट था मेरे लिए, तो मैं इसका ही इस्तेमाल करूँगी और इसको सोच रही हूँ छान लूँ। अगर ये बकरी की मींगनी चली भी जाती तो इसमें कोई बात नहीं, क्योंकि ना मैंने मिट्टी में भी इसको मिला ही रखा है। तो ये देखिए, और आप ये मना सोचिए कि कितना लीटर पानी होना चाहिए और कितना हमको मिलाना चाहिए। ये प्योर ऑर्गेनिक है तो इसमें अगर थोड़ा बहुत कम ज़्यादा भी हो गया तो कोई बात नहीं। और ये बाल्टी मेरी बीस लीटर की है तो कम से कम पंद्रह लीटर इसमें पानी होगा और दो लीटर का ये डिब्बा होगा लगभग लगभग। तो मैं ज़्यादा नहीं मिलाऊंगी, लेकिन थोड़ा सा इसमें इस तरीके से थोड़ा सा इसमें चला भी गया है, इस तरीके से इसमें मैं डाल दूँगी। और इसका पतला घोल ही बना कर देंगे, क्योंकि इसको गाढ़ा घोल अगर बना के देंगे तो खम वो फंगस की जो फंगस लगने का जो थोड़ा बहुत डर रहता है वो रह जाएगा। ये देखिए इसमें निकाल लेती हूँ इसको मैं, ये देखिए। और इसको मैं कई बार इस्तेमाल करूँगी, एक बार नहीं कई बार। और इसको अच्छे से ऐसे घोल बना लेंगे। ये देखिए ये कितना पतला घोल है। इससे क्या होगा कि प्लांट का जो ग्रोथ है वो बहुत अच्छा होगा। तो मैंने दो तीन दिन पहले जो गुड़ाई कर रखी थी, तो वो जो सूखे होंगे, जिसकी मिट्टी ड्राई हो चुकी रहेगी, जैसे कि ये देखिए, तो इसमें मैं थोड़ा थोड़ा डाल दूँगी और उतना ही डालूँगी कि जितना ये मिट्टी में रह जाए, ताकि ये मतलब ड्रेनेज होल से ड्रेन आउट ना हो। ज़्यादा नहीं डालेंगे इसको, नहीं तो फिर डालने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। और हाँ, मैं तो शाम के टाइम डाल रही हूँ, आप दिन के टाइम दोपहर में डालिए, ताकि इनकी पत्तियों पे ये पानी ना पड़े और पड़े भी तो सूख जाए। ये देखिए सही मैं डाल लूँगी। और ये ऐसे सारे, चाहे कोई भी प्लांट हो, बस उन प्लांटों को छोड़ के जो डोरमेंसी में जा चुके होंगे तो उनको तो कोई fertilizer नहीं देना है। बाकी सभी प्लांट जो फ्लावरिंग प्लांट होंगे, फ्रूटिंग प्लांट होंगे, वेजिटेबल प्लांट हैं, सबको आप ये दे सकते हैं। और हाँ, मैं अलग-अलग नहीं बना रही हूँ, अगर आपके पास समय है तो आप अलग-अलग बना के भी दे सकते हैं इनको। और मैं मतलब मेरे पास इतना समय नहीं है, घर का भी खुद ही काम करना पड़ता है, घर का भी काम हो जाता है, तो अलग-अलग मैं बना के नहीं दूँगी, मैं एक साथ ही मिक्स fertilizer जो है इन प्लांट को दूँगी। देखिए इसमें ना फूल भी खिलने लगा है। अभी फूल नहीं लेना है फ़िलहाल, एक फूल आ रहा है तो उसका कलर देखने के लिए मैं छोड़ दूँगी, लेकिन अभी फूल नहीं दे, मतलब लेना है, अभी इनके ग्रोथ पे मतलब ध्यान देना है कि इनकी ग्रोथ कैसी हो रही है। ये देखिए इसमें क्या है, जो प्लांट कमज़ोर भी है या धीरे मतलब ग्रोथ कर रहा है, वो भी तेज़ी से इस मत fertilizer के डलने से तेज़ी से ग्रोथ करने लग जाएगा। ये देखिए मैं सभी को डालूँगी।
इसे दो तीन दिन तक के लिए छोड़ देना चाहिए गुड़ाई करके कि थोड़ा हवा लग जाए और थोड़ा जो मिट्टी है वो भी थोड़ा ड्राई हो जाए, क्योंकि आजकल सर्दियों में पानी डाली तो मिट्टी जल्दी ड्राई नहीं होती है। दो दो तीन तीन दिन तक ऐसे ही गीली रहती है। सभी में डालूँगी, बिगोनिया में भी डाल दूँगी मैं। और ज़्यादा नहीं थोड़ा थोड़ा केवल। जैसे दूध होता है ना बच्चे भी पीते हैं, बूढ़े भी पीते हैं और बीच वाले जो जनरेशन होती है वो भी पीते हैं। जैसे दूध होता है, पौष्टिक आहार माना जाता है, ठीक उसी तरह ये fertilizer है इनके लिए। समझ लीजिए एक तरह से ये मैं इनको पौष्टिक आहार दे रही हूँ मैं। इसमें सब कुछ मिला हुआ है। देखिए, ऐसे ही करके मैं सभी प्लांट को दे दूँगी। ये सभी फ्लावरिंग प्लांट को, सीजनल प्लांट को, जितने भी जो भी हैं सबको मैं दे दूँगी। तो फ्रेंड्स, मैंने लगभग लगभग सभी प्लांट को मैंने ये fertilizer दे दिया है और जो इतना ये बचा है ये ये फिर मैं ऐसे ही छोड़ दूँगी थोड़ा और पानी डाल के, और पंद्रह दिन बाद या बीस दिन बाद फिर मैं दोबारा से इसको इस्तेमाल कर लूँगी। फिर उसके बाद मैं फिर से इसको बनने के लिए डाल दूँगी इसमें, इस तरीके का मैं मिक्स fertilizer. फिर उसके बाद तीन दिन चार दिन जो भी जैसा भी रहेगा इसको मैं इसी में छोड़ दूँगी और ये फिर ऐसे ये मतलब मैं क्रिया बार बार करती रहूँगी जब तक मेरा प्लांट जो है काफ़ी हेल्दी और उसमें ना हो जाए और फ्लावरिंग ना करने लग जाए। तो इसी तरह मैं ये अपने प्लांट को देती रहूँगी और बीच बीच में मैं गुड़ाई करती रहूँगी और जैसा भी होगा मिट्टी ड्राई होगी तो बीच में पानी भी डालती रहूँगी। तो ठीक इसी तरह मैं अपने प्लांट का केयर करती हूँ और करती हूँ, करती रहती हूँ। पिछले साल भी ऐसी मैंने किया था तो बहुत अच्छा फ्लावरिंग हुआ था। और बस ये था कि पिछले साल फूलों की संख्या और पॉट की संख्या थोड़ा कम था और इस साल जो है बहुत ज़्यादा है। ये देखिए यहाँ तक कि मैंने ये भी नहीं छोड़ा और इसमें भी प्लांट जो चल रहा है देखिए कितना ठीक ठाक है। कल थोड़ा मुरझाया हुआ था लेकिन आज एकदम ठीक है। इसमें तो मैंने इसलिए नहीं लगाया क्योंकि ये टूट गया था तो इसमें मिट्टी कम आता और पानी भी डालने में सारा बह, बह जाता या लिक्विड कोई भी fertilizer डाल रहे तो वो भी बह जाता, तो इसको इसलिए मैंने छोड़ दिया इसको और बाकी इनमें मैंने लगा दिया है जिसमें कप वगैरह आते हैं ये वही है। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से डहलिया वगैरह सब में आप किसी में भी डाल सकते हैं, पोलोथीन बैग वगैरह में लगे सब में आप डाल सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आप लोग को पसंद आई होगी। पसंद आएगी तो लाइक शेयर कमेंट करिएगा। मेरे चैनल पर नए होंगे तो SUBSCRIBE करिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि वीडियो के आने वाले हर नोटिफिकेशन आपके मोबाइल स्क्रीन पर आप लोगों को जल्द से जल्द मिल सके। तो ये देखिए कितना खूबसूरत ये फूल है, ये इस तरीके का खिल रहा है, ये इस तरीके का खिल रहा है, मतलब जितने प्लांट हैं उतने तरीके के इसमें फूल आ रहे हैं और इसमें ढेरों बड बन रही है। ये देसी रोज़ प्लांट है, ये देखिए। तो फ्रेंड्स इसी तरह एनवायरनमेंट को अपने क्लीन रखिए, ग्रीन बनाइए। मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।